दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे बर्ड्स को मैं कैसे फ़ीड कराता हूँ और मैं क्या फ़ीड कराता हूँ और कितने समय तक मैं इसको फ़ीड कराता हूँ। और अभी आप देख सकते हैं ये बर्ड काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ कर चुका है। तो जो भी PRROT के बर्ड, बेबी बर्ड होते हैं, उसका एक ज़्यादा प्रॉब्लम अभी आ रहा है, ठंडे के सीज़न में इनका बर्थ होता है क्योंकि जनवरी टू मार्च, तो इसमें क्या है कि मरने का ज़्यादा चांसेस रहता है। तो मरने से बचाने के लिए जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ, अगर ये करते हैं तो उम्मीद है कि आपका बर्ड्स सर्वाइव कर जाएगा और जो अभी मर रहा है बर्ड्स वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा है तो भी कोई बात नहीं है, आप इसको दे सकते हैं, क्योंकि ये जो मैं आपको सीड बता रहा हूँ, ये जो मैं दाल बता रहा हूँ, ये काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है और इसको जो देने का तरीका है, अगर आप प्रॉपर अच्छे से देते हैं तो आपका कोई भी बर्ड हो, ठंडा का मौसम या फिर गर्मी का मौसम हो, उसका हेल्थ पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा और बहुत ही अच्छे से वो ग्रोथ भी करेगा। वैसे तो मार्केट में बहुत सारे पेट्स लाइफ हो गया और भी अलग अलग ब्रांड का मिलता है, मिक्सचर सीड मिक्स भी होता है और इनको देने के लिए पेट्स लाइफ का लिक्विड फॉर्म भी मिलता है, पाउडर जो कि लिक्विड करके देना पड़ता है, वो भी बहुत अच्छा होता है, बेस्ट होता है। सभी लोगों का अलग अलग विचार है, अलग अलग चीज़ सभी लोग देते हैं, लेकिन मैं जो देता हूँ और ठंडे के दिनों में जो मैं खास करके देता हूँ जिससे कि बर्ड हमारा सेफ रहे, तो वो मैं आपको अभी इस वीडियो में बता देता हूँ। और अभी आप देख रहे होंगे तीन बर्ड हैं हमारे पास और तीनों का तीनों ये पहाड़ी बर्ड है, पहाड़ी का PRROT है, पंजाब नस्ल का इसको बोलते हैं। काफ़ी ज़्यादा ये बड़े होते हैं, हेड वगैरह भी इसका देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा, चोंच वगैरह काफ़ी ज़्यादा डीप होता है दूसरे बर्ड के मुकाबले, और इसका बॉडी का जो ग्रोथ होता है वो बहुत जल्दी होता है, फास्ट होता है। बर्ड हमारा सेफ रहे और इसका ग्रोथ भी अच्छा हो तो इसके लिए जो मैं जो करता हूँ ये है तीन टाइम आप चाहें तो फीड करा सकते हैं। अगर आपका ड्यूटी आवर है या फिर आप ऑफिस वाले बंदे हैं, बिजी रहते हैं काम में, तो फिर आप दो टाइम फीड पे भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है, कोई भी बर्ड एक्सपायर आपका नहीं होगा। बस जो तरीका है वो आपको जान लेना है। अगर तीन टाइम फीड करा रहे हैं तो टाइमिंग ले लीजिए सुबह का सात, दोपहर के दो और शाम के सात। और अगर दो टाइम फीड करा रहे हैं तो सुबह का सात से आठ के बीच में और शाम को फिर छः से आठ के बीच में। पहला जो होगा तीन टाइम वाले के लिए मैं बता रहा हूँ, पहला जो होगा सत्तू का घोल देना है आपको, दूसरा भी सत्तू का घोल, और अभी मैं जो दे रहा हूँ तीसरा नंबर का ये है कुर्थी का दाल। कुर्थी का दाल आप खोजेंगे मार्केट में तो आपको मिल जाएगा, जो कि एक सौ बीस रुपये के जी है। और ये आपको देना है और उबालना है इसको। क्या करना है, चौबीस घंटे पानी में पहले फुलाना है, फूल जाएगा ये दाल, दाल नहीं होता ये गोटा ही होता है कुर्ती। उसके बाद कुकर में एक सीटी लगाना है, हाफ बॉयल। उसके बाद आपको अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करना है। और कोशिश ये करना है दोस्तों, क्योंकि अभी ठंडे का सीज़न है तो जब इसको बॉयल करें तो ये थोड़ा गर्म रहना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं, इतना भी ज़्यादा गर्म नहीं जो कि आपके हाथ में गर्म लगे ना, हल्का गर्म लगना चाहिए हाथ में, जो कि इनके बॉडी के अंदर जाएगा तो इनको बॉडी को भी हीट रखेगा और इससे बर्ड्स का जो मरने का रेशियो है वो बिल्कुल जीरो हो जाएगा, इससे बर्ड आपका बच जाएगा। और तबीयत अगर ख़राब भी है बर्ड्स का तो भी आपको यही देना है, कुर्थी का दाल बॉडी को गर्म करने के लिए आप दे सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, काफ़ी हेल्पफुल होता है।
और अगर सिर्फ आप मेरे जैसा दो टाइम फीड पे भी रखते हैं, क्योंकि मेरा भी बीच में टाइम नहीं मिल पाता है, तो सुबह में आप सत्तू दे दीजिए 10 से 15 एमएल, और शाम को आप कुर्थी का दाल दे दीजिए, भर पेट इनको खिला दीजिए गरम गरम। इनका हेल्थ भी अच्छा रहेगा, ग्रोथ भी ज़्यादा आएगा। और रखने के लिए जो है वो आपको पुआल में रखना होगा, इनको डब्बे में करके आप कुट्टी डाल के पुआल डाल के उसमें रखिए, जिनसे इनका बॉडी का हीट जो है वो बरकरार रहेगा। बॉडी का हीट कम होने से ही बर्ड का डेथ होता है, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, बॉडी का हीट कम नहीं होना चाहिए। और डायरेक्ट बल्ब वगैरह मत जलाइए, बहुत सारे लोग डायरेक्ट ऊपर बल्ब जलाते हैं, तो वैसा ना करके आप क्या कीजिए, बॉक्स के अंदर बर्ड को डालिए, उसके ऊपर बॉक्स को पूरा कवर कीजिए और बॉक्स के ऊपर एक टॉवल डालिए पतला सा, और उसके ऊपर बल्ब जलाइए ताकि अंदर जो है माहौल गर्म रहे। इससे बर्ड आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और एक्टिव रहेगा सुबह में। अगर आप रात भर डायरेक्ट बल्ब जलाते हैं तो क्या होता है कि इनका बॉडी का जो नमी होता है वो निकल जाता है और बर्ड जो है वो पूरा पतला टाइप का होकर कमज़ोर हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम नए लोग के साथ अक्सर होता है, तो ये चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। बल्ब जो है आपको डायरेक्ट नहीं जलाना है, जला भी रहे हैं तो आपको थोड़ा सा ऊपर से कवर करने, करना है, उसके बाद बल्ब जलाना है ताकि बॉक्स जो है, डब्बा जो है वो अंदर से गर्म रहे। वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका एक बार मैं फिर से धन्यवाद करता हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और ये अब एंड हो चुका है, यहाँ पे मैं साफ़ सफाई कर देता हूँ लास्ट में। धन्यवाद।